दोस्तों, Jammu और कश्मीर को धरती का स्वर्ग माना गया है और वो सिर्फ इसलिए क्योंकि यहाँ बहुत सी सुंदर सुंदर जगहें हैं जिनका नज़ारा किसी जन्नत से कम नहीं। यहाँ की खूबसूरती का नज़ारा देखने बहुत से टूरिस्ट पूरी दुनिया से यहाँ आते हैं। तो आज हम आपको बताएंगे Jammu Kashmir की 10 सबसे खूबसूरत दिखने वाली जगहें। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो नंबर 10 पर है यसमर्ग। यसमर्ग एक हिल स्टेशन है जो कि कश्मीर के वेस्टर्न पार्ट में है। यहाँ बहुत बड़े बड़े घास के मैदान हैं। यहाँ पर लोग बहुत सी एक्टिविटीज़ करते हैं जैसे कि ट्रैकिंग या हॉर्स राइडिंग। नंबर 9 पर है गुलमर्ग। गुलमर्ग Jammu Kashmir के बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है जो कि लगभग पूरा साल बर्फ़ से ढका रहता है। यहाँ के बर्फ़ के ढके हुए पहाड़ इस जगह को बहुत ही खूबसूरती देते हैं। यह जगह स्कीइंग के लिए पूरे एशिया में सबसे बेस्ट मानी जाती है और यहाँ एशिया का सबसे बड़ा गंडोला यानी सबसे हाईएस्ट केबल कार प्रोजेक्ट भी है। नंबर 8 पर है Sonamarg. Sonamarg को सोने का मैदान भी कहा जाता है। यह जगह बहुत ही एडवेंचरस है जो कि छोटे-छोटे ग्लेशियर से घिरी हुई है। यहाँ के जंगल इस जगह को बहुत ही खूबसूरत बना देते हैं। Sonamarg भी पहलगाम की तरह अमरनाथ यात्रा को शुरू करने के लिए एक बहुत ही अच्छी जगह मानी जाती है। नंबर 7 पर है पहलगाम। यहाँ के घास के मैदान इस जगह को बहुत ही खूबसूरत बना देते हैं। यहाँ की नेचुरल ब्यूटी और ताज़ी हवाएं इस जगह को बहुत प्योर और खूबसूरत बनाती है। यहाँ ज़्यादातर लोग पिकनिक मनाने या घुड़सवारी करने के लिए आते हैं। यह जगह अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में है जो कि लीडर नदी के किनारे है। Number 6 Gurez valley. Gurez valley भी कश्मीर में बहुत ही मशहूर टूरिस्ट प्लेस मानी जाती है। यहाँ भी बहुत से खूबसूरत बड़े-बड़े घास के मैदान हैं। यहाँ पर काफ़ी पुराने कश्मीरी ट्राइब्स रहते हैं जिन्हें दारशीन ट्राइब्स के नाम से भी जाना जाता है और यहाँ शीना नाम की भाषा बोली जाती है। नंबर 5 वेरीनाग। वेरीनाग डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग का एक कस्बा है। यहाँ की खूबसूरती यहाँ का नीले पानी का तालाब है। इसके इर्द गिर्द पत्थर से बहुत ही खूबसूरती से दीवारें बनाई गई हैं और यहाँ गर्मियों में बहुत से लोग डुबकी लगाते हैं। नंबर 4 पर है श्रीनगर। श्रीनगर Jammu और कश्मीर की सबसे खूबसूरत टूरिस्ट प्लेसेस में से एक है, जहाँ बहुत से खूबसूरत बगीचे हैं जो कि मुगलों द्वारा बनाए गए हैं। यहाँ की डल झील का नज़ारा बहुत ही सुंदर लगता है, जहाँ शिकारे चलाए जाते हैं। यहाँ का टूलिप गार्डन एशिया का सबसे बड़ा टूलिप गार्डन है। नंबर 3 पर है वैष्णो देवी। वैष्णो देवी पूरे भारत का सबसे धार्मिक तीर्थ स्थल है। यह मंदिर त्रिकुटा पहाड़ियों के ऊपर है। इस मंदिर तक पहुंचने के लिए लगभग 14 किलोमीटर लंबा सफ़र तय करना पड़ता है, जो कि पहाड़ियों से होता हुआ इस मंदिर तक पहुंचता है। यह जगह जम्मू के कटरा में है, जहां हर साल 81 लाख से भी ज़्यादा श्रद्धालु आते हैं। Number 2 Patnitop. Patnitop Jammu Kashmir का सबसे खूबसूरत हिल स्टेशन है, जहां लगभग पूरा साल बर्फ़ रहती है। यहाँ सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा बर्फ़बारी होती है और स्नोफॉल को पसंद करने वाले लोग अक्सर सर्दियों में यहाँ आते हैं। यहाँ पर सर्दियों में स्कीइंग और पैराग्लाइडिंग भी की जा सकती है।
नंबर एक, मानसर एंड सुरिनसर। दोस्तों, यहाँ बहुत बड़ी बड़ी दो झीलें हैं जिसके आसपास बहुत बड़े बड़े घास के मैदान हैं। यहाँ पर ज़्यादातर लोग पिकनिक मनाने आते हैं। यहाँ पर आप बोटिंग भी कर सकते हो। कहा जाता है कि इन झीलों का निर्माण अर्जुन के तीर मारने के बाद हुआ था। तो दोस्तों, ये थी Jammu Kashmir की सबसे खूबसूरत टूरिस्ट प्लेसेस। आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। और अगर आप हमारा कंटेंट ऐसे ही देखना चाहते हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।